आपका एक नमबर सवाल है, अजूबों में से कौन सा अजूबा आगरा में स्थित है? आपका ओप्षन है, A. लालकिला, B. ताजमहल, C. कुतुब मीनार, D. जन्तर मंतर सही जवाब है, ओप्षन दी, ताजमहल आपका दो नमबर सवाल है, हवा मेहल भारत के किस शहर में स्थित है? आपका ओप्षन है, A. गोआ, B. आगरा, C. जैपूर, D. दिल्ली सही जवाब है, ओप्षन दी, जैपूर आपका तीन नमबर सवाल है, हाथी कौन सा रंग देखकर पागल हो जाता है? आपका ओप्षन है, A. काला, B. नीला, C. लाल, D. पीला सही जवाब है, ओप्षन दी, पीला आपका चार नमबर सवाल है, शरीर का कौन सा रंग मरने के बाद भी बढ़ता रहता है? आपका ओप्षन है, A. हड़ी, B. नाखुन, C. बाल, D. कोई नहीं सही जवाब है, ओप्षन दी, बाल आपका पांच नमबर सवाल है, मसाले की रानी किसे कहा जाता है? आपका ओप्षन है, A. डाल्चीनी को, B. काली मिर्च को, C. इलाइची को, D. खींद को सही जवाब है, ओप्षन C. इलाइची को आपका छे नमबर सवाल है, किस राज्य में चंदन के घने जांगल है? आपका ओप्षन है, A. करनाटक, B. सिक किम, C. उत्तराखन, D. हिमाचल सही जवाब है, ओप्षन A. करनाटक आपका साथ नमबर सवाल है, कौन सी मच्छली हवा में उरती है? आपका ओप्षन है, A. फ्लाइंग फिश, B. गरानाई फिश, C. क्वींग फिश, D. सुर्मई मच्छली सही जवाब है, ओप्षन A. फ्लाइंग फिश आपका आठ नमबर सवाल है, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? आपका ओप्षन है, E. जम्मू कश्मीर, B. बिहार, C. केरल, D. गोआ सही जवाब है, ओप्षन D. गोआ आपका नौ नमबर सवाल है, बुर्ज खलीफा को बनाने में कितने वर्ष का समय लगा? आपका ओप्षन है, E. दस वर्ष, B. पांच वर्ष, C. बारा वर्ष, D. अठारा वर्ष सही जवाब है, ओप्षन B. फाइव वर्ष आपका दस नमबर सवाल है, गरीबों की गाय किसे कहा जाता है? आपका ओप्षन है, E. बक्री, B. भेंस, C. भेंड, D. उन्ट सही जवाब है, ओप्षन A. बक्री आपका ग्यारा नमबर सवाल है, भारत का राष्ट्रियत योहार कौन सा है? आपका ओप्षन है, E. बी होली, C. बी पावली, D. स्वतंत्रता दिवस सही जवाब है, ओप्षन B. स्वतंत्रता दिवस आपका बाराह नमबर सवाल है, भारत का राष्ट्रियत खेल कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. क्रिकेट, B. का बड़्डी, C. खोखो, D. होकी सही जवाब है, ओप्षन D. होकी आपका तेराह नमबर सवाल है, भारत में सबसे ज़्यादा कौन सी फसल की खेती की जाती है? आपका ओप्षन है, A. सोया बीन, B. जो, C. गेहू, D. चावल सही जवाब है, ओप्षन D. चावल आपका चोदह नमबर सवाल है, दुनिया का सबसे ज़्यादा ताकत देने वाला फल कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. सेब, B. अनार, C. कीवी, D. ड्रेगन फ्रूट सही जवाब है, ओप्षन C. कीवी आपका पंद्रह नमबर सवाल है, निम्नल लिखित में से किसकी आँखे नहीं होती है? आपका ओप्षन है, A. चीची, B. केचुआ, C. सांप, D. चमगादर सही जवाब है, ओप्षन D. केचुआ आपका 16 नमबर सवाल है, ऐसा कौन सा जीव है जिसके नौ दिमाग होते हैं? आपका ओप्षन है, A. ओप्षोपस, B. जिराफ, C. घोरा, D. हवेल सही जवाब है, ओप्षन A. ओप्षोपस आपका 17 नमबर सवाल है, आधार कार्ड की वैधता कितने साल की होती है? आपका ओप्षन है, A. पांच साल, B. एक साल, C. दस साल, D. हमेशा के लिए सही जवाब है, ओप्षन D. हमेशा के लिए आपका 18 नमबर सवाल है, कम्प्यूटर का सबसे महत्वपोन हिस्सा कौन सा होता है? आपका ओप्षन है, A. की बोड, B. मोनिटर, C. CPU, D. माउस सही जवाब है, ओप्षन C. CPU आपका 19 नमबर सवाल है, किस समारक को भारत का राष्ट्रिय समारक कहा जाता है? आपका ओप्षन है, A. ताजमहल, B. इंडिया गेट, C. लालकिला, D. जंतर मंतर सही जवाब है, ओप्षन D. इंडिया गेट आपका 20 नमबर सवाल है, कौन से जीव की जनसंख्या सरवाध्यक है? आपका ओप्षन है, A. उंट, B. पक्षी, C. मचली, D. कोक्रोच सही जवाब है, ओप्षन C. मचली आपका 21 नमबर सवाल है, चंद्रमा से पृत्वी पर लोटने वाला पहला जीव कौन सा है? आपका ओप्षन है, A. अच्छुआ, B. कुत्ता, C. बिल्ली, D. चुहा इस प्रश्न का उत्तर आप कॉमेंट बॉक्स में लिखिए, कल के वीडियो में बिजेता का नाम बताया जाएगा वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज